बात करें यहाँ से अगर अब खाद्य तेलों की, तो खाद्य तेलों में हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का नवंबर वायदा इस समय पाँच हज़ार एक सौ चौवन पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, पौने तीन फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का जो वायदा बाजार है लगातार गिरता ही जा रहा है। जब से सरकार ने फैसला लिया है कि सोयाबीन की खली का इंपोर्ट किया जाएगा, तब से ही हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं लगातार एक के बाद एक गिरती हुई नज़र आ रही हैं। दरअसल ऐसे आंकड़े भी सामने आए हैं कुछ इंस्टीट्यूशंस के, जैसे कि सोपा हुआ, सोपा का आंक सर्वे की सर्वे हुआ था जिसमें ये रिपोर्ट निकल के सामने आई है, ये आंकड़े निकल के सामने आए हैं कि सोयाबीन की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले इस बार चौदह फीसदी बढ़ा है और जो सरकारी आंकड़ा है वो सोपा के आंकड़ों से भी ज़्यादा है। लेकिन किसानों का कहना है कि जब बुआई के समय बीज ही उपलब्ध नहीं था तो बुआई इतनी कैसे हो सकती है, और अगर बाई चांस इतनी बुआई माना जाए कि हो भी रही है तो फसलें भी इतनी बड़े पैमाने पर ख़राब हुई हैं कि प्रोडक्शन का जो एस्टिमेशन है वो लगाना लगभग नामुमकिन सा है, क्योंकि प्रोडक्शन काफ़ी कम रह सकता है इस बार सोयाबीन का, ऐसा किसानों का भी मानना है, जो किसान अभी ऐसा अनुमान लगा रहे हैं और व्यापारी ऐसा अनुमान लगा रहे हैं। हालांकि ट्रेडिंग बॉडीज ज़्यादा ही बता रही हैं, लेकिन किसान ऐसा नहीं मान रहे। किसानों को यही लग रहा है कि सोयाबीन का उत्पादन बहुत ही कम है, क्योंकि भारी बारिश के चलते फसलें खराब भी हुई हैं। किसी किसी की फसल पूरी सौ फीसदी तक तबाह हो गई है सोयाबीन की खेतों में, जो कटाई के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुकी थी, जिसकी वजह से किसानों को लग रहा है कि आने वाले दिनों में सोयाबीन के जो दाम हैं वो अच्छे खासे देखने को मिल सकते हैं। और कुछ जगहों पर ऐसी भी खबरें निकल के सामने आ रही कि, कि कुछ जगहों पर किसानों ने ऐसे संगठन बना लिए हैं छोटे-छोटे, जिसमें किसानों ने ये फैसला लिया है कि अगर उनकी सोयाबीन की फसल दस हज़ार रुपये क्विंटल से नीचे में बिकती है तो वो नहीं बेचेंगे, चाहे घर में स्टॉक करके रख लेंगे, बेचेंगे नहीं, मंडियों में अपनी फसल लेके नहीं आएंगे। एक तरह से देखा जाए तो किसानों का जो इस बार भारी बारिश के चलते नुकसान हुआ है और दूसरा जो इन्होंने महंगे बीज खरीद कर सोयाबीन की बुआई करी है और सर, सरकार के फैसले के बाद उनकी कीमतें जो गिरी हैं, उनको मंडियों में जो उचित दाम नहीं मिला है, MSP भी नहीं मिली है, उसकी वजह से किसानों का ऐसा फैसला और ऐसी कीमत मांगना कहीं गलत साबित भी नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर किसानों के नुकसान का आकलन किया जाए तो लगभग जितनी कीमत किसान मांग रहे हैं तो वो सिर्फ उनकी लागत ही है, क्योंकि जो फसल लेकर आ रहे हैं मंडियों में वो सिर्फ उसी चीज़ की लागत नहीं निकाल रहे हैं, वो उस फसल की भी लागत निकाल रहे हैं जो फसल उनकी भारी बारिश के चलते खराब हुई है। तो अगर किसान ऐसा कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं किसान गलत भी नहीं है, किसानों को गलत नहीं कहा जा सकता है। मौसम की मार पे किसी का जोर नहीं है। आप सिर्फ जो एजेंसीज होती हैं, वेदर एजेंसीज, वो भी सिर्फ अनुमान लगा सकती हैं। भारी बारिश होने से, बाढ़ आने से या फिर तबाही मचने से उसको कोई रोक नहीं सकता है। सेफ्टी मेजर्स लिए जा सकते हैं, पहले से ही उसकी प्रिडिक्शन की जा सकती है और उससे बचना कैसे है वो बताया जा सकता है, लेकिन रोका नहीं जा सकता है। तो जो किसान है वो भी अपनी सिर्फ लागत ही मांग रहे हैं, मुनाफा नहीं मांग रहे हैं। कहीं ना कहीं किसान भी सही है इस मामले में। और किसानों का कहना है कि दस हज़ार क्विंटल से नीचे नहीं बेचेंगे और फरवरी तक होल्ड करके रखेंगे, कुछ किसानों का ये भी मानना है। तो किसान अब धीरे-धीरे करके एकत्रित हो रहे हैं, रणनीति अपना रहे हैं, जिससे कि उनकी जो सोयाबीन की जो फसल है उसका उनको कम से कम MSP के आसपास का दाम भी मिल पाए। क्योंकि अभी देख रहे हैं कि किसानों को MSP भी नहीं मिल पा रही है सोयाबीन की, नीचे में 2200-2400 तक ये दाम मिलता हुआ नजर आ रहा है किसानों को सोयाबीन का, जो कि किसानों के साथ कहीं ना कहीं एक नाइंसाफ़ी भी है।